दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे स्टॉक की बात करेंगे जिसने पिछले चार से पाँच दिनों में आपको काफ़ी बड़ा रिटर्न बना कर दिया है। आप देखेंगे इस कंपनी के अंदर आपको पर डे 20 परसेंट का अपर सर्किट लगता हुआ दिख रहा है। तो क्या ऐसे में इस कंपनी को अभी बाई कर लेना चाहिए या फिर यह कंपनी यहाँ से गिरने वाला है? जो लोग इस कंपनी में ऑलरेडी इन्वेस्टेड है उन्हें भी निकलने की तैयारी कर लेनी चाहिए। सब कुछ एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल बताने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस ना करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, सबसे पहले कंपनी के नाम की बात करें तो मैं बात कर रहा Aarnav Fashions लिमिटेड। आप देखेंगे इससे पहले भी यह कंपनी बड़ी तेजी आपको दिखा चुका था, लेकिन पिछले काफी टाइम से इस कंपनी में लगातार आपको गिरावट देखने को मिल रहा था। उसके बाद इस कंपनी ने एक कंसोलिडेशन जोन क्रिएट किया और यह कंपनी अब उस जोन को ब्रेक करके उसके ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है। तो ऐसे में अगर इस कंपनी को सही पॉइंट पे बाई किया जाए तो अच्छा खासा मुनाफा कमाया जा सकता है शॉर्ट टर्म में। दोस्तों, अगर इस कंपनी के ब्रेकआउट की बात करें तो सबसे पहले आपको इस कंपनी के आरएसआई लेवल को देखना चाहिए। आप देखेंगे बार-बार यह कंपनी 50 के आरएसआई लेवल पे रेजिस्टेंस फेस करता था, लेकिन इस बार यह कंपनी उसको ब्रेक करके उसके काफी ऊपर निकल चुका है और 82 के पास में जाकर आज क्लोज हुआ है। जैसे यह कंपनी 63 रुपीस का प्राइस ब्रेक करके इसके ऊपर निकलता है तो फिर इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करने वाले एक्टिव हो सकते हैं, क्योंकि उसके बाद इस कंपनी में एक बड़ी तेजी आपको देखने को मिलेगा। अपना स्टॉप लॉस स्ट्रांगली फॉलो करें 58 रुपीस पे और इस कंपनी का जो पहला टारगेट होगा वो होगा 72 रुपीस का। जैसे यह कंपनी तिरसठ रुपये पचास पैसे का लेवल ब्रेक करे उसके बाद इस कंपनी में बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ कर इस कंपनी को बाई करके चले। यह कंपनी जैसे ही बहत्तर रुपए के ऊपर निकलेगा तो उसके बाद आपको नब्बे रुपए के आसपास का अगला टारगेट इस कंपनी में देखने को मिल जाएगा शॉर्ट टर्म में। तो लॉन्ग टर्म वाले जिन लोगों ने अभी तक इस कंपनी को होल्ड करके रखा है उनके लॉस की रिकवरी स्टार्ट हो चुकी है, जल्दी उनका लॉस रिकवर हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा आपको पेशेंस और रखना पड़ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.